असलाम अलेकों मैं मसर्फातिमाच खास आप लोगों की फर्माश पे देखिए बगारी चुक्के की भाजी बनाई है बहुत ही टेस्ट में बहतरीन है इसमें साथ में मैंने चनी की डाल जी आइट की है और ज्यादा टाइम नहीं लगता है ये फटाफर बन जाती है रेसेपी आप लोग इसे ज़रूर बनाई है इंशाला ये वीडियो के निचे में गोष वाली जो चुके की भाजी का लिए उसकी लिंक मैं इंशाला ये वीडियो के निचे आइट कर दोंगी आप लोग ज़रूर देखिए अगर तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, बेल अगर ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरे वीडियो की नहीं सीने नोटिफिकेशन अब तक आ जाएं, प्लीज प्लीज मेरे वीडियो पसंद आते हैं, तो प्लीज लाइक ज्यादे से ज्यादा शेयर करिए, और मेरे वीडियो को पसंद करने के लिए, मेरे सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, चलिए इसका बनाने का सिंपल तरिखा बताते हैं, इसमें मैं ले रहे हैं, देखें, एक कप चनी की डाल है, जिसे मैंने 2-3 घंटे भी आके रेडी रख लिया है, हाफ कप में इसमें तेल लूँगी, तेल कभी भी ज्यादा दालिये, जब भाजी बनाते हैं, और यह देख सकते हैं, दो बड़े सैस के टामाटे है, एक मीडियम सैस की प्याज है, और 1 टी स्पून मैं रेच चिली पोड़ले रियों कश्मीरी ल देख सकते हैं, इसे भी मैंने बहुत अच्छे से खुले पानी में धो दिया है, और इसकी भाजी की इसी तरीख से बड़े बड़े पत्ते और काड़े की संगाती से तोड़ा जाता है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं फटाफर से, पड़े अच्छे से गरम हो गई है, अच्छे से गरम हो जाना है, उसमें मैं प्या रेट करूंगी, प्यास का फ्ले मैंने स्पीट रहता है, प्यास लेट ब्रॉंग होने देंगे, अच्ली यार लाइठ ब्रॉंग हो गई है, वेचिसारे मसाले अच्छे दोगी, यह बहुत जल्ब बनती है, बागी जादा पाम यह लगता हो क्ता हो के सपाफ़शचे वन जाती है, अरगभाई के जलना बहुब यह बहुती आड़े के गना शोटी हो लेधे बीस मेसे ज़ अब मैंसे भाजी आएक करगें ताटे मेंसे तोई की भाजी आएक करगें और मेंसे साटे में तमाटे आएक करगें शेमी की दाल बस धंब करगें आएक करना है अब इन सारे चीज़ों को इसमें अच्छे से मिलाना है और हमना है ती ताटे से लगाता है दो सुप्री मिल्टर मेंसे भूंगी भाजी दालते की कवर करके मतहर जाए भाजी हो चाहे ठली हो दालते की हम इसमें जितना उसे भूंदेंग भूंकर उसमें पाने दालके जब हटना है उससे पहले हटना नहीं है दालते की हरे सब्जें को आप भूंदी थे वह बहुत ही मज़ेदार बनते हैं अज़ बनते हैं कि अंध्या है उसमें बनते हैं बगार बगर बोश मटन सीचन में आप लोगी फर्मेशे, यह जाधा तर ऐसे भी बना करवता है, तो मैं खास आप लोगी फर्मेशे बना रही हैं जिए जिए पार हमा सैंप आप लोगी फोगी زाधाय है है यहिए अधिन्त तो मालजेनी स mango steak नहरा रहा है शचावमिशी वसें राणध्योश दचावाँ है इस इस में जिए और ऐसमत्त बहुति कर बधनेगे इतीने रवने भालती है अगर आप इसमें चनेक दाल नहीं डालना चाहे तो जम दोगागे और अलग सो जोला करी आपके देशने के दाल इसमें जल्दी बन जाती है जाला काने लगता है बनाई उसहाला ये वीडियो के निए से मैं गोस में जो बनाया है विसके दिशेर करूँ नमक लग समसी कोवतह है तो नमदये बनागे दाला के रहे है नमक लेटाजे गरूग नागे नगीदा आठाए के रहे लिए नमक लेका नगे दाला के रहे हैं लगातार मैंने इसकी दाल के ही लगातार मैंने सुभूंते लिए बनाया है एक मिट के लिए मैंने से नहीं छोड़ा है भाजी को इसलिए फटा-फट जल्दी बन जाती है आप भाजी दाल के कवर करके हर जाए तो बहुत टाम लगता है और एक मिट के लिए से भूना है भी इसके बार मैं इसे चैनी की दाल और फोड़ा से पानी आइज करूँगी इसमें इसे बहुत अब नई इसका में चैनी की दाल आइज करूँगी और और प्राव्ट गणा है ज्यादा नहीं बस थोड़ा सा पानी देना है अब अब इसे धीने पे कवर करके दम पे रखूँगी एक दो से तेन रड़ पर चले दे सकते हैं भादी दम पे रेडी हो गई है बहुत एच्छे से बनी है चले से भी शॉट करते हैं करते हैं आप इसे करते हैं भी कितने जल्द बन जाती है भाजी ज्यादा टैम नहीं लगता है हम बगारी भाजी बना सकते हैं बहुत ही मज़ेदार बनती है ये भी ये देखें रेडी है ये ये दे सकते हैं बगारी चुकेगी भाजी रेडी है आप लोग भी से तरिके से बनाईए खाईए और हम बताना ज़रूर मेरी ये रेसेपी कहीं ची लगी इंशाला मैं नहीं से ने अच्छे से रेसेपी के साथ फिर मुलाख़त करूंगी जे खिर ये बबवारी बतानाग गारी ये अजरूर मैं चुक ब우िधा करना जि वी जय्वारी अूर्बध egent अपर जडिए प्रhandsized गड खाम बतानाईए ये प्यार में हुताना जे देनाए जा आपे तरिके से खार मैं आढ़ारली है छें वींशाला जेए। आजए गले ख